ये देखिए कितने यमी और टेस्टी लड्डू बन करके तैयार हुए हैं और कितने सॉफ्ट हैं। ये देखिए इसका टेक्सचर लग रहे हैं ना एकदम सॉफ्ट और बहुत ही आसान झटपट से बनने वाले ये लड्डू हैं। अगर आप दिन में एक बार इसे खा लोगे ना तो आपको बिल्कुल भी थकान और कमजोरी नहीं होने वाली है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। तो मैंने बस इसके लिए ले लिया है खजूर, और खजूर आपके साइड में जो भी मिलता होगा आप उसमें का ले लेना। मैंने ये वाले खजूर लिए हैं और ये खजूर काफ़ी अच्छे हैं, तो इसमें से मैंने सीड्स निकाल दिया है और इसको सारे सीड्स निकाल करके एक साथ सबको ये देखिए कुछ इस तरीके से निकाल के रख लिया है। और इधर ड्राई फ्रूट्स हैं, ड्राई फ्रूट्स में है काजू, बादाम, पिस्ता, पोस्ता दाना और किशमिश। आपको और भी जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप उसे भी ले सकते हो। बस एक कढ़ाई में हम तीन चम्मच भर करके देसी घी डालते हैं और इसको गर्म कर लेते हैं अच्छे से। अब जब ये गर्म हो जाएगा तो इसमें हम काजू नट्स को डाल देंगे। ये देखिए, और इसको तब तक भुनेंगे ना जब तक ये हल्का गोल्डन कलर का ना हो जाए। तो ये लड्डू बहुत ही हेल्दी होते हैं। अगर आप दिन में एक बार खा लोगे ना तो आपको खुद महसूस होगा कि बिल्कुल आपको कमजोरी, थकान या कमर दर्द हो तो वो सब चीज़ें इससे मिट जाती है और साथ में ये हेल्दी बहुत ही है। तो बस काजू निकालने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम बादाम। अभी घी है तो हमें जो है घी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसी घी में हमने बादाम को भी भून लिया है। और इसे तब तक भुनेंगे ना जैसे एकदम फूले फूले से हो जाएंगे, बस उतना ही भुनना है। और इसको भी हम दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसके बाद इसमें अभी थोड़ा सा घी बचा हुआ है तो इसमें ही हम किशमिश भी हल्का सा भून लेते हैं, ज़्यादा नहीं भूनना है। और फ्लेम हमेशा मीडियम हाई रखना, नहीं तो ये जलने लगेंगे क्योंकि ड्राई फ्रूट्स है ना बहुत जल्दी जल जाते हैं। देखिए ये निकाल लिया इसको भी। इसके बाद इसमें हम पिस्ता दाना जो रखा था उसको हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। ज़रूरी हो तो करिए वरना ना करिए, मैं तो इसे रोस्ट कर लेती हूँ। तो बस इसको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इधर जो मैंने खजूर निकाल दिए थे ना सीड्स जिसके, उन खजूरों को भी हल्का सा भून लेते हैं। इसमें थोड़ा घी भी ऐड कर देते हैं ताकि ये अच्छे से भुन जाए और सोना सोना सा स्वाद आ जाए। ये देखिए थोड़ा सा घी इसमें ऐड कर देते हैं और इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। खजूर को आप ज़रूर भुनना है और उसके बाद देखना बहुत अच्छा स्वाद आता है, हल्का हल्का खुशबू एकदम सोंधी सोंधी सी आती है। तो बस इसको भी हम दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इधर मैंने जो ड्राई फ्रूट्स है ना उसको ठंडा होने को रख दिया क्योंकि अभी गर्म थे ये, तो अब इसको वन बाय वन करके मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेते हैं। ये देखिए थोड़ा दरदरा सा पीसा है मैंने, थोड़े खड़े रहेंगे तो मुंह में थोड़ी बाइट आती है ना तो बहुत टेस्टी लगता है। और इधर काजू है, इसको भी पीस लेते हैं। काजू और पिस्ता एक साथ पीस लिया और बस इसको भी हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए इधर खजूर भी ठंडे हो चुके हैं तो खजूर किशमिश को और खजूर को एक साथ पीस लेते हैं।
क्योंकि हम इसमें शुगर नहीं ऐड कर रहे हैं ना, तो इसलिए आप इसको ऐड करना ना तो एकदम बढ़िया, एकदम मीठा स्वाद आ जाएगा। आपको किसी भी अलग से जो है चीनी या गुड़ डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इसे एकदम ग्राइंड कर दिया, अच्छे से मिक्स करके पीस दिया, बिल्कुल दरदरा नहीं है, एकदम अच्छे से पीस लिया। इधर पोस्ता दाना मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है। ये देखिए ज़्यादा इसे भुनना नहीं है, फ्लेम हमेशा मीडियम हाई रखनी है। और इसे निकाल लेते हैं। अब थोड़ा सा घी और डाल देते हैं और इसमें ऐड करेंगे हम ये देखिए सिंघाड़े का आटा। इसको ऐड करने के बाद से ना इसका स्वाद और भी अच्छा आ जाता है, इतना अच्छा लगता है कि आप खुद कहोगे कि ये बहुत ही टेस्टी है। तो बस इसे भी हम धीमी धीमी आंच पे भून लेंगे अच्छे से। जब अच्छी सी खुशबू आती है सिंघाड़े के आटे की तो बहुत ही अच्छा लगता है। बस इसे भून लेंगे अच्छे से और ये हल्का ब्राउन सा हो जाए बस, तो इसे उतनी देर तक ही भुनना है। ये देखिए आप गेहूँ का आटा भी डाल सकते हो अगर आपको पसंद हो, और नहीं तो आप सिंघाड़े का आटा डालोगे ना तो उसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। और इधर जो मैंने पीस के रखे थे खजूर, उसको भी इसी में ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स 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 कर लेते हैं। ये देखिए अभी लग रहा है ना कि ड्राई ड्राई सब बिल्कुल ड्राई नहीं होने वाला है। जितना आप मिक्स करो ना, गैस की फ्लेम बंद कर देना है इस स्टेज पे और इसको अच्छे से मिलाना है। थोड़े से घी और ऐड कर देते हैं इसमें और अच्छे से इसे मिक्स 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 कर लेते हैं। ये देखिए हो गया ना, एकदम चॉकलेट के जैसा अभी से दिखने लगा। इसे बच्चे भी इसे चॉकलेट समझ के ही खाते हैं क्योंकि एकदम स्वाद इसका चोकोबार के जैसा लगता है बिल्कुल। और इसमें जो भी ड्राई फ्रूट्स हमने पीस रखे थे ना बादाम, उसको हम इसमें ऐड कर देते हैं और उसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इस स्टेज पे ना बिल्कुल आपको घी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से ये आराम से हो जाएगा। और इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं क्योंकि इसमें कढ़ाई में अच्छे से हो नहीं पा रहा, थोड़े बड़े बर्तन में करेंगे ना तो अच्छे से हो जाएगा। तो बस इसे अच्छे से हम मिक्स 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 कर लेते हैं। और जो काजू हमने पीसे ना, काजू और पिस्ता पीसा था, उसको भी इसी में ऐड कर देते हैं। पहले नहीं ऐड किया था क्योंकि अभी गर्म था ना खजूर, अब ये धीरे धीरे ठंडा हो गया है। तो अच्छे से इसको इतना मिक्स करना है ना कि एकदम आटे की लोई की जैसा ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए हो गया तैयार। अब पता है एक साइज़ के लड्डू अगर बनाना हो ना तो इस तरह की कोई भी मोल्ड ले लो या फिर स्कूप नहीं होता मेज़रमेंट वाला, बस मैंने उसी से किया इसे। ये देखिए ऐसे, और बहुत ही झटपट से बन करके लड्डू एक साइज़ के सारे बन करके तैयार हो जाएंगे। बिल्कुल ये नहीं रहेगा कि कोई बड़े कोई छोटे लड्डू बन करके तैयार हों। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से एक साइज़ में सारे लड्डू बन करके तैयार हो गए। और ये देखिए इसका कलर एकदम लग रहा है ना यम्मी और टेस्टी, और ये देखिए कितना सॉफ्ट है। बस इस तरह से ये झटपट से बन करके ये लड्डू सारे तैयार हो जाएंगे। और पोस्ता दाना जो है हम ऊपर से इस पर लगाते जाएंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी झटपट से बन करके ये लड्डू तैयार हो गए। बिल्कुल झंझट नहीं, ना आपको चाशनी बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना जो है गुड़ डालना पड़ेगा। और ये शुगर फ्री है तो हेल्दी भी है। तो इस रक्षाबंधन अगर आप अपने घर में स्वस्थ सबको रखना चाहते हो तो इस लड्डू को ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना।